This video is re upload because our original is blocked. आज तक T-Series ने कुछ ऐसा नहीं किया, कोई वीडियो ब्लॉक नहीं की है, पहली बार होगा उन्होंने की है। प्लीज यार, सिर्फ एक रिव्यू वीडियो है तो क्यों ब्लॉक कर रहे हो इसे? और काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिल रहा था इस वीडियो पे। मतलब मुझे ऑलमोस्ट दस साल हो गए हैं यूट्यूब पे ये कंटेंट क्रिएट करते हुए, फिर भी ऐसा लगता है यार कि नया नया शुरू किया हो। मुझे नहीं लगता मेरे से पहले कोई ऐसा कंटेंट क्रिएटर था जिसने लगातार रिव्यू वीडियोस बनाई और ये सब झेला। हाँ, मेरे बाद बहुत लोग आए, पर मेरे से पहले ऐसा नहीं था। उस टाइम पे चैनल्स बहुत ज्यादा डरते थे। तो अगर मेरे साथ ऐसा अभी भी हो रहा है तो आप सोचिए नए चैनल्स कैसे मैनेज कर रहे होंगे ये सब। बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग रहता है ये। आप सभी से रिक्वेस्ट है जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए प्लीज, ताकि इस वीडियो को उतने ही व्यूज मिल सके जितने इसको पहले मिले थे। I just want to talk about this Ravan. Ravan बोलना भी मुझे ऐसे गलत लग रहा है। Saif Ali Khan acting was good, okay, no problem with that. मुझे प्रॉब्लम है रावण को देख, क्या बना दिया इन्होंने रावण को। शायद ये लोग रावण को थोड़ा बैड एस दिखाना चाहते थे, पर मुझे ना रावण थ्रेटनिंग लग रहा है, ना पावरफुल लग रहा है, और बैड एस तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा। He looks like crap. If they were going for bad ass without B A D, then congratulations.
Bitch.
Baba boom guys, क्या चल रहा है? तो आज इस मूवी को हम सिन करने वाले हैं, उसका नाम है Adipurush. 700 करोड़ की मूवी है, पर मुझे अभी तक समझ नहीं आया कि 700 करोड़ लगा कहाँ पे। मुझे लग रहा है 699 करोड़ इन्होंने Prabhas को दे दिए और जो बचा एक करोड़ था वो बाकी एक्टर्स को और मूवी बनाने में लगा दिया। क्योंकि ये 700 करोड़ तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा मूवी देख के कहीं पर लगा भी है। अगर आप ये मूवी देखोगे तो आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे कि 700 करोड़ कहाँ पे लगा दिया इन्होंने। 700 करोड़ में इन्होंने ऐसी मूवी बनाई है, मूवी ब्लैक एंड व्हाइट ही बना देते इससे अच्छा तो। तो इनके पास स्टोरी थी जो कि एक्चुअल Ramayana की थी, तो इन्हें सिर्फ स्टोरी को दिखाना था, तो इतना ज्यादा डिफिकल्ट टास्क नहीं लग रहा। बस आपको इसको अच्छे से करना है, कुछ चेंजेस की ज्यादा जरूरत नहीं है, बस वही स्टोरी को दिखाना है और लोग खुश हो जाएंगे। पर मूवी के डायरेक्टर ने हमें दिखा दिया कि ये टास्क भी करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और हर कोई नहीं कर सकता। ये कुछ और ही ट्राई कर रहे हैं। रावण को पता नहीं क्या बैट ड्रैगन मिक्स पता नहीं क्या ब्रीड पे बिठा दिया है इन्होंने। Just stick to the actual story. इन्होंने तो वाल्मीकि Ramayana को घर लिखी Ramayana बना दिया। पहली बार होगा मूवी का फर्स्ट हाफ देखने के बाद पूरे फर्स्ट हाफ में मुझे मूवी के ओपनिंग क्रेडिट सबसे ज्यादा अच्छे लगे, क्योंकि इनमें ना घटिया डायलॉग्स हैं, ना घटिया वीएफएक्स है और ना घटिया एक्टिंग है। फिर भी इन्होंने कुछ कुछ स्टोरी दिखाई है ओपनिंग क्रेडिट्स में, इसीलिए शायद मुझे फर्स्ट हाफ देखने के बाद सबसे ज्यादा अच्छे ओपनिंग क्रेडिट्स ही लगे। And that's not a good thing. और मूवी खत्म होने के बाद मुझे लगा कि इन्हें ओपनिंग क्रेडिट्स में ही इस मूवी को खत्म कर देना चाहिए था। And that's also not a good thing. Om Raut, जो वरदान इन्होंने इस मूवी में दिखाया है वैसा वरदान तो रावण को मिला ही नहीं था। मूवी के शॉट में तो इन्होंने भगवान के फेशियल एक्सप्रेशंस को ऐसे दिखाया है जैसे भगवान भी कंफ्यूज हो। जब आपको फैंटा की ऐड करनी हो बिना फैंटा दिखाए, ये शैतान डेविल मे क्राई गेम से निकलकर Adipurush मूवी के अंदर कैसे घुस गया। लक्ष्मण जी ने लक्ष्मण रेखा तब बनाई थी जब वो सीता जी को छोड़ के जाने वाले थे, पर इस मूवी वाले लक्ष्मण जी ने तो पहले ही काम कर दिया अपना। लक्ष्मण रेखा तो इन्होंने ड्रॉ तक नहीं की।
बस तीर चलाया। ये तो मॉडर्न लक्ष्मण है ना, कॉल मी लकी। ये स्टार्ट वाला सीन तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा। ये इतने सारे शैतान इन पे अटैक कर क्यों रहे हैं? अभी तक तो स्वरूप नखा इनके पास तक नहीं आई है, पर Prabhas के चेहरे पर इस पूरी मूवी में वो नूर कभी भी दिखाई नहीं दिया जो कि राम जी के चेहरे पे दिखाई देना चाहिए था इस मूवी में। राम जी मुक्के मार रहे हैं। मूवी में राम जी को राघव बुलाया गया है, पर मूवी के बैकग्राउंड स्कोर में जय श्री राम है। अगर बैकग्राउंड स्कोर में राम ही बोलना था तो मूवी के अंदर भी राघव की जगह इन्हें राम ही बुला लेते। यही चीज इन्होंने सीता जी और हनुमान जी के साथ भी की है। सीता को जानकी और हनुमान जी को बजरंग बुलाया है, जबकि हनुमान के बैकग्राउंड स्कोर में भी हनुमान ही है। ये शैतान राम जी के पास आके बस चक्कर ही काट रहे हैं और सारे शैतान जो ऊपर हैं वो बस आराम से घूम रहे हैं और एक दूसरे से टकरा रहे हैं। इस शॉट में कुछ शैतान इनके बिल्कुल पीछे हैं और नेक्स्ट शॉट में जादू। अभी ये तलवार का इस्तेमाल तीर की तरह कर रहे हैं और पहले धनुष का इस्तेमाल तलवार की तरह कर रहे थे और नेक्स्ट शॉट में तीर का इस्तेमाल भी तलवार की तरह कर रहे हैं। जो मेन विलन था वो सबसे ज्यादा वीक था। शैतान तो ऐसे फट रहे हैं ना जैसे दिवाली के पटाखे हों। इतने घटिया वीएफएक्स थे और इस पूरे के पूरे सीन की कोई भी जरूरत नहीं थी। दी एंड। शायद ये सीन मूवी मेकर्स ने इसीलिए स्टार्ट में दिखाए हैं कि जिनको मूवी छोड़ के जाना है वो अभी चले जाए। And that's not a good thing. Ravan की लंका तो सोने की थी, इन्होंने कोयले की बना दी। धूम टू ये बनाया ऐसे है जैसे कोई लैंडलाइन फोन हो, इसकी स्ट्रिंग्स टूट गई थी तो वो लटकी हुई दिखाई क्यों नहीं दे रही इस शॉट में। ओ एम जी, ये तो बालों की क्रिम्पिंग करवाई है। बड़े भैया तो शॉक्ड होंगे। ये सीन बाहुबली से उठा लिया क्या इन्होंने? स्वरूपनखा ने राम जी को सीधा शादी के लिए पूछ लिया और अब ये बात वो अपने भाई रावण को बता रही है। तो रावण ने ये सवाल क्यों नहीं पूछा कि तुम खुद अपना रिश्ता सीधा लेके क्यों चले गई? पर फर्क नहीं पड़ता बिकॉज शी वाज रिजेक्टेड। ये गले खराब की दवाई की एड बन सकती थी। लक्ष्मण जी ने तो अपनी तलवार से नाक काटा था, पर इस मूवी में तो तीर से ही काट दिया। इन्होंने इस मूवी में इन्हें कहाँ रहते हुए दिखाया है? गुफा? ये लोग तो बैम्बू स्टिक से बने हुए घर में रहते थे। पूरी मूवी में सीता जी ने राम जी को राघव कह के बुलाया है, जबकि वो उन्हें कभी फर्स्ट नेम से बुलाती ही नहीं थी, राम कह के भी नहीं बुलाती थी। ये सीन बीच में क्यों लगा दिया इन्होंने? राम जी को तो टार्जन ही बना दिया है इन्होंने इस मूवी में। ये बंदा जिसको अभी तीर पड़ा है ये मरता ही नहीं है राम जी के तीर से, फिर ये रूप बदल के आता है और उसके बाद फिर ये रूप बदल के फिर से आता है। रावण ने खुद सीता जी को कैरी भी नहीं किया, हवा में उड़ा के लेके जा रहा है। और ऐसा क्यों लग रहा है सीता जी को देख के जैसे पोजेस्ड हो? Dragon Ball Super live action gone wrong. Ram ji ने रावण को सीता जी को उठाकर लेके जाते हुए तो देखा ही नहीं था, रावण टारगेरियन था। इस मूवी में जटायु को इन्होंने क्या बना दिया? जटायु वल्चर था, सस्ता थैनोस।
वो भी तीन एक साथ। मार्वल सीखो इनसे यार। अब ये क्या है भाई, शबरी को तो पहले पता ही नहीं था कि ये है कौन, और अब ये बोल रही है कि मुझे विश्वास था कि तुम जरूर आओगे। रावण विद ए केप, ऐसे तो मत ही करो। अब एक घंटे की ये मूवी होने वाली है, पर मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल है कि कौन सा हेयर स्प्रे यूज करता है ये Ravan. This is so Bollywood and so unnecessary.
ये तो फिसड्डी है,
लम्हा हो। ये मूवी के डायलॉग राइटर ने खुद के लिए लिखा है क्या? क्योंकि वो तो ये पांच सिर ऊपर रखने की क्या जरूरत थी, सभी एक साथ दिखाते, अच्छे भी लगते।
फिसड्डी है।
क्या किया है तुम लोगों ने यार। रावण को भी प्रॉब्लम हो रही होगी ऊपर के सिरों की आवाज सुनने में। हनुमान जी हर बार उड़ने से पहले जय श्री राम बोलते थे, जो कि इस मूवी में उन्होंने कभी भी नहीं बोला उड़ने से पहले। इस शॉट के बाद सीधा हनुमान जी को इन्होंने लंका में ही दिखाया है, बीच में कुछ भी नहीं दिखाया। Cherry blossoms in Lanka, seriously दिखाया तो इन्होंने ऐसे है ना कि जैसे अशोक वाटिका जापान में थी। ऑल्सो पूरी मूवी में अशोक वाटिका में चेरी ब्लॉसम्स का ही सीजन रहता है पूरे युद्ध के दौरान भी। ये भी छोड़ो, इन्होंने तो लंका में कभी सूरज निकलता ही नहीं दिखाया। हनुमान जी अशोक वाटिका में अपना आकार छोटा करके गए थे, पर इन्होंने ऐसा भी कुछ नहीं दिखाया। आंसू दिखाओ तो सही। आप लोगों को लगता था कि ब्रह्मास्त्र के डायलॉग्स बुरे हैं। <laughs>
तुम जानते भी हो कौन हूं मैं? नहीं।
एक ऐसा कैरेक्टर है जो इस मूवी में सिर्फ एक सीन के लिए है बस।
आज तुम अपनी जान से हाथ धोगे।
But I prefer life boy. बाकी सब छोड़ो, इन दोनों की एक्टिंग सुपर्ब है इस मूवी में। ये टार्जन वाला बैटरी है ना, एक चीज है यार इस लौंडे की, इतना टाइम हो गया पर फिर भी इसकी एक्टिंग वैसे की वैसे ही है। मुझे इसकी शक्ल देख के याद नहीं आया कि ये वही टार्जन वाला है, इसकी एक्टिंग देख के याद आया। And that's not a good thing. Ravan को तो लोहार ही बना दिया इन्होंने इस सीन में। क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो, दिहाड़ी बनाने दो रावण को। History tells us Ravan was a demon lord. पर हिस्ट्री पढ़ता कौन है? Ravan was a blacksmith.
चली ना,
जली ना। 700 करोड़ रुपए लगे इस मूवी में, फिर भी लगता है डायलॉग राइटर 700 रुपए का किया था इन्होंने।
जिसकी चलती है वही जानता है।
वाह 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 वाह, इन्होंने लंका की प्रजा तो दिखाई ही नहीं है, बस लंका की सेना ही दिखाई है। जैसे लंका में तो प्रजा थी ही नहीं।
जानकी जीवित है प्रभु।
जीवित हैं प्रभु। सही में बताया ऐसा गया है कि अगर ब्रह्मास्त्र को एक बार तैयार कर लो तो उसे चलाना ही पड़ता है, पर इस मूवी में तो राम जी ने ब्रह्मास्त्र को तैयार कर लिया और चलाया ही नहीं।
अपनी सेना से कहिए कि आपका नाम लेकर।
नाम लेकर लिख कर, सिर्फ नाम लेकर तो बिना नाम लिखे भी पत्थर पानी पर तैर रहे थे, पर अब ये लोग पत्थरों पे नाम लिखकर पानी में फेंक रहे हैं। अगर इन्होंने खुद टेस्ट किया था कि नाम लेकर पत्थर पानी पे तैर रहा है, तो नाम लिखने की क्या जरूरत थी? हाँ, मुझे पता है कि आप लोग कहेंगे कि समंदर देव ने असल में तो यही बोला था कि पानी में नाम लिखकर पत्थर फेंकने हैं, पर इस मूवी में समंदर देव ने ऐसा बोला है कि नाम बोलना ही है बस, ठीक है। और इन्होंने ये टेस्ट भी किया है कि नाम बोलने से काम चल रहा है, पर फिर भी ये लोग ऊपर लिख के पानी में फेंक रहे हैं बाद में, जो कि बिल्कुल समझ नहीं आ रहा क्या चल रहा है। विभीषण सीधा इधर आके बोलने ही लग गया, कोई ग्रीटिंग नहीं किसी को भी, बिना अपना नाम बताए सीधा ऐसे ही बोलना शुरू किया, मैं जानता हूँ कि ये विश्वासघात है। और ये अपनी पत्नी को भी साथ में लेके आया है। ये सीन की क्या जरूरत थी? जीसस क्राइस्ट। मेघनाथ को तो इन्होंने इस मूवी में फ्लैश ही बना दिया। मेघनाथ ने राम जी के सामने सीता जी को मार दिया, जबकि इस मूवी में वो सीता जी नहीं थी, वो एक बहरूपिया था, पर ये बात राम जी को नहीं पता थी। तो इससे हमें ये पता लगता है कि मेघनाथ की स्पीड इतनी ज्यादा तेज है कि राम जी लिटरली कुछ नहीं कर पाए, जबकि उनके सामने मेघनाथ ने सीता जी का गला काट दिया। तो पॉइंट ये है कि अगर मेघनाथ डायरेक्टली राम जी पे ही अटैक करता तो वो कुछ भी ना कर पाते इस मूवी के हिसाब से, क्योंकि मेघनाथ की स्पीड बहुत ही ज्यादा तेज है। प्रैंकस्टर रावण, उधर देखो कैमरा, ये मेघनाथ अकेला पांच पे अटैक कर रहा है, जबकि उनमें हर कोई बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, पर फिर भी इसने उन लोगों को आसानी से इधर उधर फेंक दिया। तो इस मूवी के हिसाब से तो आसानी से मेघनाथ इधर ही पांचों को हरा सकता था, क्योंकि इन पांचों में से कोई भी अच्छे से रिएक्ट ही नहीं कर पाया मेघनाथ जब इन्हें इधर उधर फेंक रहा था। तो अगर वो सीरियसली इनको मारना चाहता तो वो आसानी से इधर ही इनको मार सकता था। ये सब इस मूवी के हिसाब से है। क्या सोच के इन्होंने ये जेस्चर डाला है इस मूवी में? ज्यादातर लोगों को पता है कि ये क्या है। मूवी मेकर्स को बिल्कुल शर्म नहीं है। अगर रिलीजन के नाम पे कोई मूवी बॉयकॉट होनी चाहिए थी ना, तो ये होनी चाहिए थी। हनुमान जी तो लक्ष्मण के लिए खुद वैद्य ढूंढने गए थे। इस मूवी में तो विभीषण की वाइफ ही इन्हें सब कुछ बता रही है कि अब क्या करना है। ये सब छोड़ो, ये पुराने जमाने में कौन से सैलून से हेयर स्टाइल करवाती थी अपना। हनुमान जी पहाड़ पूरा इसलिए लेकर आए थे क्योंकि उन्हें पता नहीं लग रहा था कि संजीवनी बूटी कौन सी है, ना कि इसलिए कि युद्ध में बाद में कोई मुर्शिद होगा तो उसे जरूरत पड़ेगी। और इस मूवी में विभीषण की वाइफ ने जिस हिसाब से संजीवनी बूटी को डिस्क्राइब किया था, उसे सुनकर तो लग भी नहीं रहा था कि कोई भी संजीवनी बूटी को उस डिस्क्रिप्शन के हिसाब से लेकर आ सकता है। अगर खुद विभीषण की वाइफ भी चले जाती ना, तो वो भी ना लेके आ पाती। विभीषण की वाइफ को तो इन्होंने वैद ही बना दिया है इस मूवी में। अब ये क्या है भाई, स्नेक मसाज।
इंद्रजीत तो मायावी है।
मायावी तो रावण की सेना में कौन नहीं है।
इंद्रजीत की कमजोरी है स्वर्णजीत।
लमाहो,
दीवार पार कर भीतर से शत्रु को मारेंगे।
कौन सी दीवार?
भारत की किसी बेटी पर
भारत की बेटी से व्हाट?
अपनी मर्यादा के लिए लड़ना।
मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि Prabhas अंदर से चिल्लाना चाहता है जय माहिष्मती, वानर सेना जहाँ पे है श्रीलंका में, पता नहीं कहाँ पे है, वहां पे दिन है, और लंका में जहाँ पे रावण की सेना है वहां पे रात है। वानर सेना में सिर्फ हनुमान जी को ही इंसानी रूप दिया है और किसी को भी नहीं। अमेरिकन टीवी शोज और मूवी के कॉन्सेप्ट्स को मिक्स करके यूज करने की कोई जरूरत नहीं थी इस मूवी में। अब ये क्या है भाई, तीर से पूरी वॉल तोड़ दो, इनको एक एक करके गिराने से अच्छा यहाँ हनुमान जी भी दीवार तोड़ सकते हैं इजीली। इतने ताकतवर शैतान छोटे से पत्थर से मर रहे हैं। लगता है इन सब ने ज्यादा रेड बुल पी ली है। पंच तो एक को मारा था तो बाकी सब कैसे उड़ गए? राम जी देखो कैसे सस्ते वीएफएक्स की पिटाई कर रहे हैं। उनकी फिंगर्स को देखो क्या बना दिया है। ये मेघनाथ इतनी देर इधर ही क्यों खड़ा रहता है? इसकी इतनी ज्यादा स्पीड है इस मूवी में, तो एक चाकू निकालने में इतना ज्यादा time, why is he stopping him? कितना पावरफुल दिखाया था इसको और कितना इजीली मर गया ये। ऑडियंस सोच रही होगी कि इतना बिल्डअप देने के बाद इन्होंने आसानी से मेघनाथ को मार दिया, पर कुंभकर्ण को तो इन्होंने उससे भी ज्यादा आसानी से मार दिया। अभी बेचारे की एंट्री हुई थी और उसे टपका भी दिया इन्होंने। नॉट गौहर खान कैमरे की तरफ देख के फिर तीर चलाया। रावण डीमंस का नहीं बैट्स का राजा था। ये बैट्स तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। Hashtag the real Batman. Hanuman ji को तो इन्होंने युद्ध में कुछ भी करते हुए खास दिखाया ही नहीं है। बस इन्होंने इस सस्ते ड्रैगन प्लस चमगादड़ को मारा है, जो कि कुछ कह भी नहीं रहा था किसी को, बस ऊपर घूम रहा था और उसे मारने में कोई भी परेशानी नहीं हुई इनको, वो तो बस स्पेक्टेटर था। राम जी ने कभी ऐसे कपड़े नहीं डाले, पर, पर ऐसे कपड़े Prabhas ने डाले हैं एक मूवी में, शायद आपको याद हो Baahubali. This movie gave zero respect to Lakshman, absolute zero. जब राम जी के पास अपनी खुद की तलवार है तो अपने धनुष को क्लोज फाइट में यूज करने की क्या जरूरत है। बाहुबली वर्सेस भल्लाल देव। सीता जी को अशोक वाटिका से पूरी की पूरी फाइट अच्छे से दिखाई दे रही है। इस शॉट में राम जी बस वेट कर रहे हैं रावण के अटैक करने का, ताकि पूरे आखिरी सेकंड पे हनुमान जी उन्हें टाइम पर बचा सकें। ये रावण को क्या हो गया है, इतनी गैस क्यों छोड़ रहा है? मूवी में ये भी दिखाया है कि विभीषण ने राम जी को बताया था कि रावण को कैसे मारना है। ये वाला सीन तो अच्छे से दिखा देते यार, क्या किया ये, पूरी मूवी मैंने देख ली यार, कुछ तो अच्छे से कर लो। ये शॉट में ठीक लग रहा है जब इन्होंने सारे के सारे सर एक साथ दिखाए हैं, पर इसे और भी इम्प्रूव किया जा सकता था, बट इन्होंने सारी की सारी मूवी में जो किया है उससे तो ये हजार गुना अच्छा है। ये अब मूवी खत्म होने वाली है तो ऐसा क्यों लग रहा है जैसे रावण को मारा ना हो, रावण के पुतले को आग ही लगाई है बस। इस मूवी को इतने ज्यादा लोगों ने मिल के खराब किया है कि एंड में क्रेडिट्स पूरे के पूरे दिखाने में ही सात मिनट से ऊपर लग गए। सात मिनट लेने के बाद भी उनमें कुछ नाम तो ऐसे दिखाए हैं जैसे एक ही जगह पे गंदी मार रखा हो और कोई जगह ही ना मिल रही हो नाम लिखने के लिए। Om Raut की लास्ट मूवी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को शेयर और लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और मुझे फॉलो भी कर लेना on Instagram at Bollywood Sins. तो मिलते हैं अगली वीडियो में।
Don't worry, buddy. You're doing fine.
What?